काली मृदा क्या था भाई, दिख रहा है आप लोग को, दिख रहा है काली मृदा की दो विशेषताएं लिखें, ये आपके 2 नंबर में आया हुआ है और ये सामने ये 2 नंबर में आया है। और यहाँ पे आपके काली मृदा, नवीनीकरण और यहाँ पे भू संरक्षण, एक पॉइंट याद रखना, क्योंकि तो है मैंने आपको क्या बोला, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस मैंने वही पिक किए हैं जो आपके आज तक प्री बोर्ड या मिड टर्म में पूछे गए हैं। मेरे भाई ये एक बार ध्यान रखना, इनों के संरक्षण के कुछ उपाय बताएं, ये आपके 3 नंबर में आ रखे हैं, आप यहाँ पे देख लो यहाँ पे। तो इसी तरीके से सारे के सारे वही क्वेश्चंस करो आपके मिड टर्म हुए हैं। SST के जितने भी मेरे पास 4 साल के SST के मिड टर्म के पेपर हैं, उस पेपर उस बिहाफ पे मैं आपको सारे क्वेश्चन सेलेक्ट करके लाया हूं। और खास करके मेरे भाई, और जो आपके लेटेस्ट सिलेबस है, जो चीज आपके आ रहे हैं उस बेस पे के संरक्षण के कुछ उपाय बताएं, ये आपके 3 नंबर में आ रखे हैं, आप यहाँ पे देख लो यहाँ पे। तो इसी तरीके से सारे के सारे वही क्वेश्चन करो जो आप। नमस्ते भाइयों, मेरे भाई आप क्लास 10th के जो आप पेपर देने वाले हो SST के, मेरे भाई आप एक पॉइंट याद रखना, अगर SST में अगर आपने सब कुछ पढ़ भी लिया है ना, बस एक पॉइंट याद रखना, इस वीडियोस के बाद जो क्वेश्चंस मैं आपको बता रहा हूं मेरे भाई, वो क्वेश्चन ना आप दिल और दिमाग में अच्छे तरीके से सेट करके जाना, क्योंकि ये जितने भी क्वेश्चन है ये भाई कोई हवाबाजी नहीं है, क्योंकि जितने भी ये क्वेश्चंस दिखा रहा हूं मैं आपको, ये सारे के सारे आपके क्वेश्चंस किस बिहाफ पे मैंने सेलेक्ट करे हैं मैं आपको बता देता हूं। सबसे पहली बात है, ये जितने भी आपके यहाँ पे प्री बोर्ड हुए हैं, pre board in the sense जो भी आपके मिड टर्म हुए हैं SST के, जितने भी मेरे पास 4 साल के SST के मिड टर्म के पेपर हैं, उस पेपर उस बिहाफ पे मैं आपको सारे क्वेश्चन सेलेक्ट करके लाया हूं। और खास करके मेरे भाई, और जो आपके लेटेस्ट सिलेबस है, जो चीज आपके आ रहे हैं उस बेस पे, तो आप कंप्लीट सुनना और ये सारे के सारे क्वेश्चन आप दिल दिमाग में बैठा लेना और 1 से 2 बार आंसर राइटिंग कर लेना। मेरे भाई सच बता रहा हूं आपको, जो जो पॉइंट बताऊं बीच वीडियोस में, बस आप स्किप मत करना एक सेकंड भी। जहां जहां बोलूं कि इस पॉइंट को मार्क करना है, इस पॉइंट को अंडरलाइन करो और इसको प्रिपेयर करो, इसके 4 से 5 पॉइंट कंटेंट तैयार करो, तो मेरे भाई कर लेना। SST के लिए सच बता रहा हूं, आपने इतनी क्लासेस देख ली होगी, बट आज आपके लिए एक रामबाण है, बस इसको शिद्दत से करना। और मैं इसके अंदर से भी कुछ क्वेश्चंस आपको मैं डील करता जाऊंगा साथ साथ में बैठ के लास्ट टाइम में, तो ध्यान से सुनना आप। चलो भाई फटाफट से देखते हैं इस क्वेश्चन को कैसे किया जाएगा। अगर भाई एक पॉइंट और बता दूं, अगर आप यहाँ पे कोई भी हमारे नए शेर शेरनी हो तो प्लीज यार आप सब्सक्राइब कर लेना मेरे भाई, बस आप लोग से ये रिक्वेस्ट है। अगर आप लोग पुराने हो तो आपको जानते हो, बस एक बार लाइक कर देना, बस आगे सारी चीजें मेरे ऊपर छोड़ दो। मेरे भाई सबसे पहले आपको बताएं जो हिस्ट्री है, हिस्ट्री से मतलब इतिहास में आपके वैसे देखा जाए तो 3 चैप्टर की बात कही गई है, लेकिन आपका पहला मतलब यूरोप वाला और ये दूसरा भारत में राजनीति जो भारत के राष्ट्रवाद वाला है वो मेरे भाई ये दोनों का मैं आपके सामने डील करके दे रहा हूं, जो कि बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और ये क्वेश्चंस बार बार पूछे गए हैं, तो आप कंप्लीट चीज़ों को देखना। सबसे पहले आप ये जर्मनी के एकीकरण वाले टॉपिक को तैयार करो। सबसे पहले आपने कर भी लिया होगा, बट एक पॉइंट और बता दो, जर्मनी के एकीकरण वाला टॉपिक आपको 2 से 3 बार पूछा गया है। मैं आज आपको बताता हूँ। देखो जर्मनी के एकीकरण आपके 2 बार पूछे गए हैं, भले आपको घुमा के पूछा गया हो, लेकिन मेरे भाई आपको करके ही जाना है। मैं आपको एक पॉइंट के लिए बता देता हूं सारे सारे, क्योंकि क्वेश्चंस मेरे पास सारे हैं जो भी आप यहां पे कर पाओगे। देखो ध्यान से, बस एक सेकंड का वेट करो, क्योंकि आपके पास मैं सारी चीज दिखाते जाऊंगा जिससे कि आप बढ़िया लेवल पे काम करते जाओ, ठीक है। बस थोड़ा थोड़ा सा क्या है, बस आप लोग अपने एंड से सारी चीजों को कंप्लीट करना, और कंप्लीट करने के बाद क्या करना पड़ेगा आपको भाई, उसको रिटर्न करके देखना पड़ेगा। जब तक आप रिटर्न करके नहीं देखोगे जब तक भैया कुछ भी ना होने का, ठीक है भाई। तो अगला पॉइंट देखो मैं आपको दिखाता हूँ, ठीक भाई। देखो एक सेकंड का वेट करो प्लीज़ थोड़ा सा, ठीक है भाई, एक सेकंड रुक जाओ बस। थोड़ा सा क्या है ना कि इसमें मुश्किल लग जाता है थोड़ा, इतने सारे पेपर होते हैं ढूंढने में, थोड़ा सा रुक जाओ एक सेकंड, मैं अभी दिखाता हूँ आपको यूरोप और फ्रांस का दोनों का, यूरोप और जर्मनी का, मतलब ये जर्मनी और उसका पूछा गया है। ये देखो भाई आपके सामने क्या है, यहाँ पे दिख रहा है आपको कि जर्मनी का एकीकरण क्या पूछा गया यहाँ पे, जर्मनी का एकीकरण आपके सामने ये क्वेश्चन पूछा गया है। फ्रांस उदारवादी प्रजातंत्र का पहला राजनीतिक प्रयोग क्या था, कथन का मूल्यांकन करें, तो आपको इस तरह के क्वेश्चन दिखने को मिलेगा जो कि आपके सामने यहाँ पे दिख रहा है, ठीक भाई। तो इसी तरह क्वेश्चन मैं आपको डील करता हुआ जाऊंगा, बस आप कंप्लीट समझते जाना। ये पॉइंट आप यहां से तैयार करना, ठीक भाई, आपके सामने आंसर है, आपने पढ़ा भी होगा। और इटली का एकीकरण, किसका भाई, इटली का एकीकरण, ये पॉइंट आप करके चलना, ठीक है। अगला जो पॉइंट है आपके सामने यहाँ पे, राष्ट्र के लिए उदय में महिलाओं का योगदान। बहुत बार से ऐसा हुआ है कि ये टॉपिक ना आप तैयार करके जाना मेरे भाई, चाहे ये टॉपिक आपके फाइनल में दिखे या इस बार दिखे, लेकिन दिखेगा जरूर। तो ये टॉपिक आप कंप्लीट करना, क्योंकि ये टॉपिक आपके प्री बोर्ड में पूछे गए, तो ये भी पॉइंट आपको याद रखना है। उसके बाद यहां से आपके बन जाएंगे एक एमसीक्यू, जो कि आपके सामने टूटी हुई बेड़ियां किसको दिखाता है, आजादी मिलना। यहाँ पे बाज का छाप वाला कवच क्या दिखा, जर्मन समुदाय की शक्ति दिखाता है। बलूत पंक्तियों का मुकुट ये वीरता को दिखाता है। तलवार किसको दिखाता है, मुकाबले की तैयारी दिखाता है। तलवार पर लिपटी हुई जैतून की डाली क्या शांति की चाह दिखाता है। कला लाल और सुनहरा तिरंगा क्या उदारवादी राष्ट्रवादियों का झंडा दिखाता है। उगते सूरज की प्रतीक क्या एक नए युग की शुरुआत। आप यहां से एमसीक्यू कर लेना मेरे भाई, ठीक है, समझ गए। उसके बाद में आपके सामने कुछ इस तरीके का कभी कभी पिक्चर भी आ जाता है, तो ये डायग्राम वाला बस पिक्चर वाला भी जरूर करके जाना, कभी कभी इंपॉर्टेंट बन जाता है। उसके बाद आपके सामने <clears throat> ये जो है <clears throat> उसके बाद आपके सामने प्रमुख कथन में ये पॉइंट देखो, जब फ्रांस छींकता है तो पूरे यूरोप में सर्दी जुकाम हो जाता है। ये किसने कहा था, ये मेटरनिख ने कहा था। ये भी पॉइंट याद रखना। मेत्सनी हमारी सामाजिक व्यवस्था सबसे खतरनाक दुश्मन है, तो ये भी मेटरनिख ने कहा था। एक नंबर में अगर आ जाए तो आप इसको भी कर लेना मेरे भाई, ठीक है। उसके बाद अब इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस में आ जाओ। इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस वही लगाए हैं मैंने, आपको क्या बोला, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस मैंने वही पिक किए हैं जो आपके आज तक प्री बोर्ड या मिड टर्म में पूछे गए हैं मेरे भाई। ये एक बार ध्यान रखना, ये सारे क्वेश्चंस आप लिख के जाना। और मैं आपको बता दूं, भले ये क्वेश्चंस आपको पेपर में दिखे, करना क्या आपको ये सारे टॉपिक तैयार करके जाना है, क्योंकि वहां पे इर्द गिर्द टॉपिक से क्वेश्चन बनता है। अब देखो टॉपिक से कैसे क्वेश्चन बनता है। यहां पे एक क्वेश्चन दिया है, क्रांतिकारी फ्रांस उदारवादी प्रजातंत्र का पहला राजनीतिक प्रयोग था। अब भाई देखो पहला प्रयोग ही कर रहे थे उस पर, तो ये कैसा पूछा है इसने क्वेश्चन, आपके थिंकिंग बेस्ड क्वेश्चन पूछा है। और कितने नंबर में पूछा है मेरे भाई, ये आपके 5 नंबर में पूछा, तो ये भी पॉइंट आपको याद रखो। तो इसी तरह के क्वेश्चंस करने हैं। और मैं आपको बता देता हूं, अब आगे तो बहुत सारी चीजें, इसलिए मैं ये सारा लेके बैठा हूं मेरे भाई, सब में से आपके क्वेश्चंस मैं बता देता हूं। तो यहां से आपके ये जर्मनी के एकीकरण की प्रक्रिया आप यहां से कर ही लोगे, इटली के एकीकरण की प्रक्रिया कर लोगे। उसके बाद में 9वें नंबर का 1804 की नागरिक संहिता के प्रावधानों का उल्लेखन, एक तो ये करना है। और 11वां क्वेश्चन 1815 की वियना संधि के प्रमुख उद्देश्यों को बताना है। और उसके बाद 13वां क्वेश्चन, औद्योगिकरण की वृद्धि ने किस प्रकार यूरोप के सामाजिक और राजनीतिक समीकरण का बदल दिए, तो ये भी पॉइंट याद रखना। और यूरोप के राष्ट्रवादी संघर्षों में महिलाओं की क्या भूमिका थी, तो ये भी क्वेश्चन याद रखना। अगर आप ये 4 क्वेश्चन प्रिपेयर कर लेते हो तो इन 4 क्वेश्चन में से एक आपके 5 नंबर में क्वेश्चन दिखेगा जो कि आपके प्रीवियस पेपर में आ रखे हैं। समझ रहे हो बात को, तो इसी तरीके से करना, ठीक है भाई। अगला क्वेश्चन देखते हैं, अगला चैप्टर। अब ये चैप्टर नंबर 2 है आपके, ये वाला मतलब चैप्टर 2 है आपका जो इंडियन वाला है, ठीक भाई, राष्ट्रवाद, भारत में राष्ट्रवाद। इसके अंदर में आपको ये टॉपिक कंप्लीट करना है, प्रथम विश्व युद्ध तथा खिलाफत तथा असहयोग, ये भी पॉइंट आपको कंप्लीट करना है। जितने भी मोमेंट है गांधी के, ये तीनों के तीनों कंप्लीट कर लो। वैसे मोस्ट प्रोबेबिलिटी है आपके सविनय अवज्ञा आंदोलन मोस्ट प्रोबेबिलिटी है, पूछा जा सकता है, तो वो टॉपिक आप कंप्लीट तैयार कर लो। उसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हो प्रथम विश्व युद्ध का भारत पर प्रभाव तथा युद्ध पश्चात परिस्थिति। तो आप ये क्वेश्चन ना मतलब इस बार जो है आपके फाइनल में दिखाता कि प्रथम विश्व युद्ध का भारत के आर्थिक और सांस्कृतिक पे क्या प्रभाव पड़ा। तो आप जब तक ये पॉइंट नहीं करोगे जब तक आपको समझ नहीं आएगा, समझ रहे हो बात को। तो भैया अगर यहाँ तक आप देख चुके हो, आपको लग रहा है कि भैया एसएसपी के एक क्वालिटी कंटेंट मिलता है जो पेपरों में छपता है और कंसेप्ट तो दिल दिमाग में उतर जाता है, तो भाई आप एक लाइक कर देना मेरे भाई, ठीक है। ये पॉइंट हो गया यहाँ से, तो यहाँ से आप सारी चीजें कर सकते हो। तो मुझे आप लोग ना एक चीज कॉमेंट करके बताओ, अगर जितने भी हमारे सेट श्रेणी है आप 9th से पढ़ते हुए आ रहे हो कि जो प्रथम विश्व युद्ध है, क्या बोला मैंने यहाँ पे, जो आपके यहाँ पे प्रथम विश्व युद्ध है, प्रथम विश्व युद्ध कब हुआ था, मतलब कब से कब हुआ था, प्रथम विश्व युद्ध कब से कब हुआ था। आप लोग के सामने ऑप्शन दे देता हूँ यहाँ पे 1912 से लेके 1914 तक, यहाँ पे 1914 से लेके 1918 तक, या यहाँ पे 1918 से लेके 1922 तक। आप लोग मुझे कमेंट करके बताओ, अगर आप लोगों ने सच में पढ़ाई की है तो एक एक बच्चे की कमेंट होनी चाहिए। मैं देखना चाहता हूँ कितने ऐसे शेर से नहीं है जो भैया आप ये छोटा सा हलवा सा सवाल आप सही कर पाते हो। चलो भाई नेक्स्ट पॉइंट को देखते हैं। देखो नेक्स्ट पॉइंट है आपके पास सत्याग्रह का विचार कैसे आया, ये आप पॉइंट करके जाना। और सबसे पहले महात्मा गांधी के द्वारा भारत में किए गए सत्याग्रह को आरंभिक प्रयोग, ये भी पॉइंट आप करके जाना। ये जो महात्मा गांधी वाला सीन था ये आप जरूर करके जाना। यहां से आपके मैप भी आएगा, और मैप मैं ऑलरेडी करवा चुका हूं विद ट्रिक, आपको दिल दिमाग में छप जाएगा। आपने मैप की क्लास कहीं पे देखी भी है ना मेरे भाई, एक बार आप सर्च करके देख लो class 10th map work by SS Pathshala. उसके बाद ना कभी आपको मैप रटने की जरूरत नहीं पड़ेगी। सबसे पहले देखो चंपारण में गांधी जी 1917 में अपना पहला सत्याग्रह करा था इन्होंने। फिर खेड़ा या गुजरात में, या अहमदाबाद 1918 में कपड़ा मिल का। तो आपको पता होना चाहिए कि जो गांधी जी थे ये साउथ अफ्रीका से कब लौटे थे, तो आप लोग को पता है कि गांधी जी साउथ अफ्रीका से 1915 में लौटे थे, तो ये भी पॉइंट आपको पता होना चाहिए। और इंडिया में आके किस पर्सन से मिले थे, ये कृष्ण से मिले थे, राजकुमार शुक्ला से मिले थे। और इनके गुरु कौन थे, कृष्ण कुमार गोखले थे इनके गुरु, तो याद रखना भाई सबसे पहले, ठीक है। उसके बाद में क्वेश्चंस देखो, ये जलियांवाला बाग हत्याकांड, ये भी आप एक बार टॉपिक तैयार कर लो, क्योंकि यहाँ पे टॉपिक में कभी कभी क्या होता है यहाँ से एमसीक्यू पूछ देता है, तो ये पॉइंट आप तैयार करके चलो, ठीक है भाई, समझ गए।
उसके बाद इंपॉर्टेंट गोलमेज सम्मेलन, यहाँ पे गोलमेज सम्मेलन आपके 3 गोलमेज सम्मेलन हुए थे, तो ये 3 गोलमेज सम्मेलन में एक आपके एमसीक्यू बन सकता है और एमसीक्यू आपके किस तरीके के बने हैं मैं यहाँ पे बता देता हूँ। देखो गांधी वाला जो था ना, यहाँ पे गांधी वाला भी आपके पास किस तरह का दे रखा है। देखो गांधी वाला सत्याग्रह से दे रखा है, why did you choose salt for the Gandhi, मतलब कि गांधी से रिलेटेड आपके पास क्वेश्चंस इसमें आ रखे हैं। और मैं अभी और एक सेकंड रुक जाओ, बस एक पॉइंट और मैं देखना चाहता हूँ इसमें कि यहाँ पे, हाँ देखो भाई यहाँ पे गांधी जी एक पत्रकार माध्यम से काल्पनिक साक्षात्कार, ये तो एक सेकंड रुक जाओ भाई, यहाँ पे सत्याग्रह नामक का चयन क्यों किया। अब देखो यहाँ पे, अब देखो मेरे भाई यहाँ पे ना गांधी जी से देखो लंबे क्वेश्चन 3 नंबर के कैसे बने हैं। यहाँ पे गांधी जी से 3 नंबर के क्वेश्चन आपके बने हैं कि यहाँ पे महात्मा गांधी और एक पत्रकार के बीच में रिलेशन दिखा रहा है, सत्याग्रह के लिए नमक का चयन क्यों किया, शक्तिशाली ब्रिटिश शासन के विरुद्ध सत्याग्रह किस प्रकार सफल कर सकते थे। तो मेरे भाई ये आपके मतलब के एक ना देखो अभी मैंने आपको सारा चीज दिखाया किस तरीके से क्वेश्चंस बनाए, इसीलिए मैं ये लेके बैठा हूं और आपके सामने क्वेश्चंस का टॉपिक भी लेके बैठा हूं जिससे कि आप वही कर पाओ। आपने रट लिया होगा, सारी चीजें पढ़ ली होगी, लेकिन क्वेश्चन घूम के आता आप वहां पे देखोगे कहोगे भाई पेपर तो छूट गया, भाई पेपर तो कुछ आया नहीं। लेकिन वो आने से पहले आपको दिमाग लगाना पड़ेगा, जो मैं आपको बोल रहा हूं, आपको टू the point आपके टॉपिक तैयार होना चाहिए और खुद का आंसर राइटिंग होना चाहिए। किसी के नोट्स वोट्स का चक्कर में मत पड़ा रहो भाई, आप खुद का एक बार आंसर राइटिंग करो, भले नोट्स है आपके पास में, उसमें थोड़ा सा अपनी वैल्यू एड ऑन करो, क्योंकि पेपर थोड़ा सा हटके आ रहा है। और 3 गोलमेज सम्मेलन हुए थे, ये आपको पता होना चाहिए। और इसके अंदर एक पॉइंट आपको पता है कि गोलमेज सम्मेलन 3 हुए थे, ऐसा कौन से व्यक्ति थे जो तीनों गोलमेज सम्मेलन में भाग लिए थे, ये BR Ambedkar साहब थे। और पहले में तो थे ही थे, और सेकंड में गांधी जी भी गए थे, तो ये भी पॉइंट आपको याद रखना है। समझ गए भाई। भारतीय राष्ट्र कांग्रेस द्वारा सिर्फ द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में भाग लिया गया था, जो कि किसने भाग लिया था वहां पे, गांधी जी ने लिया था। समझ रहे हो भाई, ये गांधी नहीं आंधी था, ध्यान रखना इस चीज का मेरे भाई। इस बात पे अपने एक भारत का प्यारा झंडा, क्या आप कमेंट कर सकते हो इसमें एक हमारा प्यारा सा झंडा कमेंट कर सकते हैं, देखते हैं हमारे कितने राष्ट्रवादी लोग हैं। समझ गए भाई। अगला इंपॉर्टेंट पॉइंट देखो यहाँ से, एक तो आपको असहयोग आंदोलन कंप्लीट करना है, क्योंकि असहयोग आंदोलन आपके ये वाले जो हैं आपके 2000, यहाँ देखो 2021-22 वाले में आए हैं। तो मैं आपको एक बार कह देता हूँ यहाँ पे, एक सेकेंड रुक जाओ भाई, एक सेकेंड रुक जाओ, एक सेकेंड। यहाँ पे देखो ये इस टाइप के भी क्वेश्चंस आ रखे हैं मेरे भाई, तो इस टाइप के भी क्वेश्चंस आपके आएंगे पहले वाले से डायग्राम से, तो ये सारे सारे आपके देखना ध्यान रखना, नहीं तो कहीं ऐसा ना हो कि आप भाई ऐसे उल्टा सीधा चीजें पढ़ के चले जाओ, वहां पे दिक्कत हो जाए, तो ऐसे मत करना, ठीक है। बस थोड़ा सा वेट कर लो एक सेकंड, मैं आपको ये सारे क्वेश्चंस भी करके दिखा देता हूँ, बता देता हूँ किस तरह के क्वेश्चंस आए थे, ठीक है भाई। ये तो भाई मैथ्स का हो गया, ये रहा सोशल साइंस का, ठीक है भाई। सोशल साइंस में कौन सा जलियांवाला बाग को रोकने के लिए आता, देखो भाई यहाँ से एक क्वेश्चन आ रखे हैं आपके जलियांवाला बाग का, कौन सा, देखो ये जो है आपके सामने एक क्वेश्चन है, जलियांवाला बाग कांड जलियांवाला बाग हत्याकांड से उत्पन्न रोप को दबाने के लिए अंग्रेजों ने कौन से कदम उठाए। एक तो आपके सामने यहाँ वाले आगे एक तरह से यहाँ से जलियांवाला बाग से भी क्वेश्चन पूछ गया। उसके बाद में अगला क्वेश्चन जो है, एक मिनट रुक जाओ, एक मिनट रुक जाओ भाई, अगला तो मैं हिस्ट्री से उसमें से बता दूंगा। अगला पॉइंट यहाँ पे सीतारमन वाला आ रखा है और विश्व व्यापार संगठन वाला, ये तो हो गया दैनिक जीवन, ये तो हो गया गांधी वाला, ठीक है भाई। और राजनीति में, भारत की राजनीति में गांधी जी का सहयोग था। एक पॉइंट भाई देखो, गांधी जी से रिलेटेड एक पॉइंट आप तैयार कर लो, गांधी जी का रोल क्या था, गांधी जी का जैसे परिस्थिति, गांधी जी का रोल क्या था, तो ये पॉइंट याद रखना। एक तो आप ये असहयोग आंदोलन कंप्लीट करो, एक ये आप खिलाफत आंदोलन कंप्लीट करो, एक प्रथम विश्व युद्ध के समय में नई आर्थिक नीति कैसी थी, ये भी आपके क्वेश्चंस में आए हुए हैं। तो ये भी आपके मिड टर्म के पेपर है जो आपके सामने वही क्वेश्चंस तैयार करना है मल्टीपल टाइम्स भाई, इर्द गिर्द ही पेपर होता है, तो आप लोग को सारी चीज मैं पहले बता दूं और इसको भी बता दिया, अभी इतना कंप्लीट करते जाओ। उसके बाद में प्रथम विश्व में नई आर्थिक नीति क्या थी, ये तो मोस्ट इंपॉर्टेंट बन जाएगा। फिर उसका सविनय अवज्ञा आंदोलन की सीमाएं क्या थी, ये पॉइंट करना। और क्वेश्चन नंबर 8, भारतीयों ने साइमन कमीशन का विरोध कब किया था और विरोध क्यों किया था, आपको पता होना चाहिए। क्या आपको पता है साइमन कमीशन का विरोध करते हुए हमारे देश के कौन से लीडर की डेथ हो गई थी सर पे लाठी लगने की वजह से? अगर आप लोग को पता है कमेंट करके जरूर बताओ। और ये रोलट एक्ट वाला भी क्वेश्चन हमारे पास आया है जो कि जलियांवाला बाग हत्याकांड के बीच में आया था, तो ये भी क्वेश्चन आपको क्या होना चाहिए भाई, ये पता होना चाहिए, समझे मेरे भाई यहाँ पे। तो चलो मैं देखता हूँ यहाँ पे आपको ये भी क्वेश्चन करने की कोशिश करता हूँ, ठीक है। अगला देखते हैं विक्टोरिया क्वीन ब्रिटेन में, वो तो देखो एक पॉइंट और याद रखो यार, जो आपके पास ना एक क्वेश्चन और दिखाए यहाँ पे कि why did अपर, मतलब कि विक्टोरिया कालीन ब्रिटेन के उच्च वर्ग के लोग कुलीन और पूंजीगत के हाथों में बनी बनी चीजों की तरह क्यों, मतलब दो कारण बताना है, मतलब आप वो टॉपिक पढ़ लेना, वहां से आपके टॉपिक बन सकते हैं। मतलब कि जो आपने पहला चैप्टर देखा वहां पे यूरोप में राष्ट्रवाद वाला, वहां भाई आप ना जितने भी पॉइंट है यूरोप से रिलेटेड हुए और ब्रिटेन के पक्ष में, वो सारे क्वेश्चंस करके जाना, क्योंकि हमेशा ब्रिटेन और यूरोप के बीच के मैटर को हमेशा ये क्लियरेंस देते हैं। तो ये पॉइंट आपको याद रखना। ये आपके ज्योग्राफी के, जो कि ज्योग्राफी के आपके तीन क्वेश्चंस आ रहे हैं, जो कि आपको मैं इसमें बता दूंगा कि कौन कौन से क्वेश्चंस पूछे गए हैं। देखो भाई क्या संसाधन, देखो यहाँ पे एक तो आपको नवीनीकरण संसाधन देखना है, एक नवीनीकरण संसाधन देखना है। उसके बाद में आपके एमसीक्यू में ये क्वेश्चन जो है ना यहाँ पे, ये आपके एमसीक्यू में हजारों बार पूछा गया भाई। 1992 ब्राजील के रियो डी जेनेरियो में राष्ट्र पर्यावरण विकास सम्मेलन हुआ था, जो कि आपको पता है एजेंडा 21 यहीं पे किया गया था और महात्मा गांधी ने की थी, हमारे पास व्यक्ति की आवश्यकता पूर्ति के लिए बहुत कुछ है लेकिन किसी के लालच की संतुष्टि के लिए नहीं थी। ये स्टेटमेंट किसने दिया था? तो गांधी जी ने। ये भी आपके एमसीक्यू में कभी कभी पूछ देता है, तो ये भी पॉइंट आपको पता होना चाहिए। तो यहाँ पे एक पॉइंट अगला जो इस चैप्टर से, जो ज्योग्राफी से जो आपके मिड टर्म में पेपर आए वो पेपर है यहाँ पे ऊर्जा ऊर्जा संसाधन में जो Mid-Term हुआ था वहां पे आपके ये केस बेस बने थे, तो ये भी पॉइंट आपको याद रखना है। भारतीय वन जीवन रक्षक अधिनियम 1972 में लागू किया गया था, जो आपने मल्टीपल टाइम्स पेपरों में देखा है, क्योंकि भाई हमेशा सीबीएसई का रिकॉर्ड ही यही है कि भाई इर्द गिर्द क्या बनाएगा भाई, हर साल थोड़ी नई बुक आ रही है, बुक तो वही है, इसलिए भाई हमारे माइंडसेट हो रहता है और हम भाई उस चीज़ को कनेक्ट करते हैं और बच्चों को बता देते हैं। भाई आप लोग शेर शेरनी अपना दिमाग लगाते हो, पेपर में भाई बना सना आते हो, पूरे नंबर गेन करके आते हो। आप चाहते हो आपके पूरे नंबर आए इस बार, तो भाई एक बार फायर की इमोजी कमेंट सेक्शन में होना चाहिए, समझ रहे हो बात को। चलो भाई नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, जो आपके पास यहाँ पे खादर और ये बांगर के बीच में डिफरेंशिएट भी आ सकता है। नवनीकरण मैंने आपको बता दिया। देखो काली मृदा के विभिन्न विशेषताओं का वर्णन करें, ये देखो काली मृदा का रिलेटेड आपके पेपर में आया हुआ है, तो मैं अभी आपके सामने बताता हूँ कि काली मृदा वाला क्वेश्चन कहाँ पे आया हुआ था। ये देखो भाई आपके सामने, अच्छा दूसरे सेट में ये देखो भाई यहाँ पे आपके पास क्या है, या देखो काली मृदा क्या था भाई, दिख रहा है आप लोग को, दिख रहा है काली मृदा की दो विशेषताएं लिखें, ये आपके 2 नंबर में आया हुआ है और ये सामने ये 2 नंबर में आया है। और यहाँ पे आपके काली मृदा, नवनीकरण और यहाँ पे भू संरक्षण, एक पॉइंट याद रखना, क्योंकि तुम्हें पता है कि वही क्वेश्चन एसएसपी पे मिलता है जो बच्चों को रिलेवेंट चीजें होती है, कंसेप्ट भाई, ठीक है। अगर आप फाइनल देने वाले हो ना या प्री बोर्ड देने वाले हो, अगर मैथ्स खास करके आपको कमजोर है ना भाई, जितने भी प्लेलिस्ट में डले हुए ना चैप्टर भाई एक एक करके ना हर रोज एक एक वीडियो कर लो और थोड़ा सा उस क्वेश्चन को प्रैक्टिस करो, आप भाई प्री बोर्ड और बोर्ड में कंसेप्ट ऐसे आ जाएगा ना, कभी आप सोचो भाई ऑफलाइन में तो भाई ऐसे ऐसे बच्चे दूर दूर से आते हैं जिनको भाई कुछ नहीं आता था, बट भाई अब सीख गए उस लेवल की कि भाई जिस तरह से फोड़ फाड़ सकते हैं। तो आप लोग प्लीज़ इस तरह के क्वेश्चंस को तैयार करो, समझे मेरे भाई। उसके बाद में एक ये प्रोजेक्ट टाइगर विश्व की बेहतरीन वन जीव संरक्षण के लिए इसकी शुरुआत 1973 में किया गया था। ये जो आपके इस बार जो 2023 वाले सेशन में जो Mid-Term हुआ था वहां पे आपके ये केस बेस बने थे, तो ये भी पॉइंट आपको याद रखना है। भारतीय वन जीवन रक्षक अधिनियम 1972 में लागू किया गया था, तो ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, इस चीज को शामिल कर लो। अब भारत में जैविक विविधता के काम मतलब कम करने के कारण क्या क्या है, किस तरह से हम रोक सकते हैं, ये आपके सामने 4 कारण है जो कि आप यहाँ पे कर सकते हो। जैविक विविधता वाले भी क्वेश्चन आपके सामने पूछे गए हैं, ठीक है भाई। तो अगला क्वेश्चन देखता हूँ मैं आपको, जैविक विविधता वाले 2 क्वेश्चन पूछे गए हैं, मैं आपको अभी क्वेश्चन इसमें से बताता हूँ जिससे कि आप अच्छे से कर पाओ। देखो चिपको आंदोलन पर टिप्पणी लिखनी है आपको, चिपको आंदोलन हो गया और जैविक विविधता के बारे में ये 2 क्वेश्चंस आपको यहां से तैयार करना और कुछ भी चीजें नहीं देखनी है। अगर मेरे भाई इन सब क्वेश्चंस को देख के कर लोगे तो भाई आपके बहुत अच्छे नंबर आ सकते हैं, बस आपको करना होगा। उसके बाद में बहुउद्देश्य नदी परियोजना, ये आपके लॉन्ग क्वेश्चन 3 नंबर में आएंगे, बस ये पॉइंट याद रखो और इस तरीके का फ्लो चार्ट बना के आपको क्या करना है एक्सप्लेन कर देना, क्योंकि क्वेश्चंस थोड़े से क्या हो रहे हैं मेरे भाई ट्रिकी हो रहे, थोड़े से घुमा फिरा के भी क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं, तो ये भी पॉइंट आपको याद रखना। अगला क्वेश्चन देखते हैं इसके अंदर में। अगला क्वेश्चन यहां से जल दुर्लभता का क्या कारण है भारत में बहुउद्देश्य परियोजना, इस पे आपके क्वेश्चंस बन सकते हैं मे बी, तो ये क्वेश्चन को आप बिल्कुल मत छोड़ना, करके जाना, ठीक है भाई। अगला क्वेश्चन देखते हैं मेरे भाई। अगला क्वेश्चन आपके सामने, अगर मान लो आप यहाँ पे पॉलिटिकल साइंस में अगर आप पहला जो है मतलब कि सत्ता की साझेदारी वाला चैप्टर करोगे तो उसमें ब्रुसेल्स और फ्रांस और डच आपको पता है यहाँ पे जो तमिल इलम वाले थे, ये आपको इस तरीके का पाई चार्ट डोनेट कर देना और टकराव से रोकने के लिए उठाए गए कदम, आपको ये सारा पॉइंट पता होना चाहिए। और भाई ये सारे चैप्टर ना मैंने भाई प्लेलिस्ट में चेकआउट करो भाई, आप सच बता रहा हूँ, आप 10 से 15 मिनट में पूरे चैप्टर को निचोड़ सकते हो। अगर आपने नहीं देखा ना, एक बार जाकर देखो, प्लेलिस्ट के अंदर में डला होगा भाई 2023-24 सेशन करके, भाई one of the best lecture है भाई। लेकिन अब आप लोग के ऊपर डिपेंड है कितना आप करते हो उसको, ठीक है। अगला पॉइंट है मेरे भाई, यहाँ से आपको सत्ता के साझेदारी से पहले मैं आपको कुछ क्वेश्चन दिखा देता हूँ कि सत्ता के साझेदारी से किस तरीके के क्वेश्चंस आए हैं, फिर मैं आपको उसी यहाँ पे आप क्वेश्चंस भी आपको इसमें लगा के लाया हूँ कि जिससे आप वो कर पाओ। देखो भाई यहाँ पे आपके यहाँ दिख रहा है कि देखो सत्ता के ऊर्ध्वाधर वितरण का संक्षिप्त करें और सत्ता के क्षैतिज वितरण पर संक्षिप्त करें। देखो सेक्शन सी 3 नंबर के लिए आए हैं, यहाँ पे सत्ता वाले में से दो चीज को करके आए, मतलब कि हॉरिजॉन्टल डिस्ट्रीब्यूशन मतलब कि आपके क्षैतिज वितरण पे, और सत्ता के ऊर्ध्वाधर मतलब कि वर्टिकल, मतलब कि दोनों चीज आए क्षैतिज और वर्टिकल। तो आप यहाँ पे दोनों कर लेना जिससे कि सत्ता के साझेदारी के ऊपर में सारा सारा चीज हो पाए। और सत्ता के साझेदारी लोकतंत्र की आत्मा क्यों कहा जाता है, ये 2020 में पूछा, तो ये देखो यहाँ पे सत्ता के साझेदारी वाले आ जाएगा, तो ये भी पॉइंट आपको क्या करना है, कंप्लीट करके जाना है। एक क्वेश्चन ये, सत्ता की साझेदारी एक देश से अधिक शक्तिशाली और एकजुट बनता है, इसका कथन की पुष्टि करें। उसके बाद में यहाँ पे बहुसंख्यवाद ने श्रीलंका तमिल के बीच में अलगाव की भावना को बढ़ा दिया, एक ये क्वेश्चन करके जाओ। उसके बाद में इंपॉर्टेंट बेल्जियम और श्रीलंका को यहाँ पे सांस्कृतिक किस तरह से माना गया, इसको छोड़ देना। आठवां, सत्ता की साझेदारी करना लोकतंत्र की आत्मा है, यह आपके 2021 में पूछे गए थे। अब बेल्जियम सरकार ने अपनी जातीय समस्या को कैसे हल किया, तो इस तरीके का क्वेश्चन करके चलो, समझ रहे हो। विद प्रूफ इसीलिए लेकर आता हूँ कि जिससे कि आप लोग बिलीव करो और चीज़ों को समझो मेरे भाई, किस तरीके से आप लोग पेपर को कर सकते हो। क्योंकि देखो भाई एक ही पॉइंट याद रखना, जब तक आप आंसर राइटिंग नहीं करोगे तब तक भाई खुद से कुछ नहीं हो पाएगा, चाहे आप कितना भी करो। उसके बाद भाई एक संगठनात्मक और एक मतलब संगठनात्मक और एक संगठनात्मक, ये वाला आप जरूर करके जाओ, यहाँ से इंपॉर्टेंट है। ये संघवाद के प्रकार मतलब कि एक साथ आकर संघ बनाना, मतलब कि ये एक साथ संघ बनाना, ये एक साथ था यहाँ पे, ये हाफ ईयरली 2022 में आया था, तो ये भी पॉइंट आपको याद रखना, कमिंग टुगेदर और ये होल्डिंग टुगेदर, तो ये वाला वेरी इंपॉर्टेंट मार्क करके चलो, ये आपके पेपर में आएगा। यहाँ से मैं आपको ये वाला क्वेश्चन दिखाता हूँ, ये वाला भी क्वेश्चन आ रखा है, लेकिन मैं आपको यहाँ से दैनिक जीवन के ये वाला तो कहाँ था इसके अंदर मेरे को भाई ये पॉइंट इस वाले में देखा था मैंने, अभी आपको दिखाता हूँ इसमें किस तरह से आया हुआ है, ठीक भाई। ओ एक मिनट रुक जाओ भाई, हाँ ये रहा ना, यहाँ से पॉइंट बने थे, ठीक भाई। तो ये पॉइंट ये करो यहाँ पे कि साथ लेकर संघ बनाना और साथ आकर संघ बनाना, ये आपके क्वेश्चंस आए हैं जो कि 2021 के प्री बोर्ड में आए हुए हैं, ठीक भाई, प्री बोर्ड में आए ये क्वेश्चन, ठीक है ना। तो मिड टर्म में नहीं, प्री बोर्ड में क्वेश्चन है, ये आप जरूर करना।
उसके बाद में आगे देखते हैं, ये एक आपके पास संघ सूची और राज्य सूची और समवर्ती सूची आपके यहाँ से क्या बनेगा, एक एमसीक्यू बनेगा और उसमें भी कुछ इस तरीके की चीजें पूछी जाएंगी कि भाई बताओ कृषि किस में आता है, मैरिज किस में आता है, यहाँ पे व्यापार किस में आता है, पुलिस किस में आता है, या बैंकिंग किस में आता है, ये सारी चीजें पूछा जाएगा। समवर्ती सूची में विवाह किस में आता है, लास्ट 2022 में ये पूछा गया था, जो आपके सामने यहाँ पे देखो मैचिंग आ रहा है कि गलत जोड़ों की पहचान के समवर्ती सूची शिक्षा में, समवर्ती सूची वन में है, समवर्ती सूची व्यापार में, समवर्ती सूची विवाह में है। तो ये देखो समवर्ती सूची आपको दिख गया, विवाह में है, संघ में है, मजदूर में, शिक्षा में है, वन में है, लेकिन इसके अंदर में किस में नहीं है भाई, ये व्यापार में नहीं है। तो इस तरीके का क्वेश्चंस आपको बन सकता है आपके सामने। देखो भाई ये वैलिड क्वेश्चंस है, ठीक है। तो इसीलिए समझ रहे हो ना, अब आपको समझ आ रही है किस तरह के क्वेश्चंस पढ़ना है। एक बार अगर आपने कितने भी पढ़ लिए हैं, एक बार दोबारा एनसीईआरटी उठाओ और इन सब क्वेश्चंस को दोबारा रगड़ना शुरू कर दो, समझ गए मेरे भाई। उसके बाद में 1992 या 1992 में पंचायती राज व्यवस्था के ऊपर में आपके लॉन्ग क्वेश्चंस बनेंगे, जो कि 2021 में भी बने हुए क्वेश्चंस हैं, तो ये भी पॉइंट आपको याद रखना है, समझे मेरे भाई। अगला पॉइंट, इसके जो लंबे क्वेश्चंस बन सकते हैं, ये सात आकर संघ बनाना और ये आप संघ बनाने वाले होल्डिंग टुगेदर, ये फाइनल 2023 में भी क्वेश्चंस आया हुआ है। तो मेरे भाई इन सब क्वेश्चंस को मत छोड़ना, क्योंकि ये सारे क्वेश्चंस यहाँ पे बोल पा रहे हैं। और यहाँ पे विकेंद्रीकरण की दिशा में 1992 में क्यों बड़े कदम उठाए गए, 2020 में भी पूछा है, 2023 में भी। ये आपके भाई मिड टर्म का सारा सारा खेल है, तो अभी भी नहीं किए हो ना तो भाई कर लो, समझ रहे हो ये सारी पॉइंट। और स्थानीय स्वशासन के बारे में भी पूछ लेना, स्थानीय स्वशासन जो कि आपको पता है 73 और 74 संशोधन हुआ था, ठीक भाई। अगला पॉइंट यहाँ पे भारतीय संघ के भाषा नीति चुनौती को किस प्रकार हल किया, विवेचन कीजिए। लॉन्ग क्वेश्चन ये आपके सपोर्ट मटेरियल में, मतलब कि ये आपके सैंपल पेपर में दे रखा था। गठबंधन सरकार के बारे में, पंचायती राज प्रणाली आपको पता होना चाहिए, पंचायती राज के बारे में बहुत बार क्वेश्चन पूछा जाता है। और भाषा के आधार पर जो है ना पहला राज्य कौन सा बना था, अगर आप लोग को ना पता हो तो मैं आपको बताता हूँ, आंध्र प्रदेश भाषा के आधार पर सबसे पहला राज्य बना था। तो ये पॉइंट समझ आ गया। यहां से आपके एक ही क्वेश्चन बने कि भारत में धर्मनिरपेक्ष राज्य की मुख्य विशेषताओं का वर्णन करें। आपको पता है कि भारत का जो अपने भारत है, हमारा सेकुलर देश है, धर्मनिरपेक्ष है, यहाँ पे किसी तरह के कोई जात पात के भेदभाव नहीं है, तो इसीलिए क्वेश्चंस बना और मे भी आपके लॉन्ग क्वेश्चंस में ये बन सकते हैं, ठीक है मेरे भाई। उसके बाद आ जाओ यहाँ पे आपके ये शिशु मृत्यु दर, ये साक्षरता दर और ये पॉइंट होना चाहिए। और बीएमआई का कभी कभी फुल फॉर्म भी पूछ देता है, तो आपको पता है साक्षरता दर जो होता है 7 वर्ष या उससे अधिक वर्ष की आयु के लोगों को साक्षर जनसंख्या का अनुपात माना जाता है। मतलब कि अपने देश के अंदर में, अपने इकोनॉमिक्स चल रहा है मेरे भाई, अपने देश के अंदर में अगर कोई भी बच्चा 7 साल का पढ़ना लिखना जानता है तो वो आपकी क्या है, शिक्षित बच्चा माना जाएगा, समझे मेरे भाई। यहाँ पे अगला पॉइंट है जो कि एक विकासशील और विकसित देशों की मुख्य विशेषताओं का वर्णन करें। तो मतलब एक विकासशील देश, एक विकसित देश में क्या विशेषता हो सकती है। जैसे आपने अमेरिका और इंडिया की बात कही है, वो विकसित देश है, हम विकासशील, हम धीरे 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 डेवलप हो रहे हैं। तो ये पॉइंट समझ आ रहा है आपको। आप लोग मुझे एक बार कमेंट करके बता सकते हो अभी जो रिसेंटली जो है यहाँ पे दिल्ली के अंदर में कौन सा समिट हुआ है, आप लोग मुझे एक बार बताओगे कौन सा समिट हुआ है। अभी रिसेंटली बहुत ज़्यादा चर्चे में था और वो हमारे लिए बहुत ज़्यादा यूजफुल भी हुआ है। तो क्यों? क्योंकि यहाँ से दिखेगा मुझे कि एक विकासशील यूएसए से याद आ गया, क्योंकि यूएसए का जो प्रेसिडेंट है जो बाइडन वो भी आया हुआ था, तो ये भी पॉइंट याद रखना। समझ रहे हो बात को यहाँ पे? तो आप लोग क्या मुझे आप लोग कमेंट करके बता सकते हो अभी भारत के अंदर में रिसेंटली सक्सेसफुल कौन से सबमिट हुए, आप लोग कितना अवेयर हो, मैं देखना चाहता हूँ एक बार। उसके बाद में भाई यहाँ से इंपॉर्टेंट मार्क करो भारतीय अर्थव्यवस्था के क्षेत्र में, ये मतलब आपके यहाँ पे प्राथमिक क्षेत्र और यहाँ पे द्वितीय क्षेत्र और यहाँ से आपके तृतीय क्षेत्र वाले क्वेश्चंस पूछे गए हैं। कभी कभी इसके एमसीक्यू बनते हैं कि बैंकिंग हो गया, परिवहन हो गया, या किस क्षेत्र में आता है, तो इस तरह के क्वेश्चंस भी बने हुए हैं। तो मेरे भाई ये भी पॉइंट आपको क्या करना है, याद रखना है। समझ रहे हो बात को? तो भैया इसी तरह के क्वेश्चंस आप करके चलो, वरना बहुत ज़्यादा दिक्कत हो जाएगी। समझे नहीं समझे? अगर आप लोग को समझ आ रहा है तो प्लीज़ यार आप लोग एक बार कमेंट करके जरूर बताना, एक बार कमेंट कर दो मेरे भाई जो भी चीज़ आपको समझ आ रही है या नहीं आ रही है। और खास करके एक पॉइंट और याद रखना कि लाइक नहीं क्यों कर देना, ठीक है भाई, पॉइंट समझ आ गया। चलो भाई आगे देखते हैं, इसके अंदर से ये तीनों में से आप कर लेना, यहाँ से एमसीक्यू आएगा और सार्वजनिक क्षेत्र और ये निजी क्षेत्र, यह 2022 में भी क्वेश्चंस आए हुए हैं, तो ये भी पॉइंट है। और संगठित और असंगठित, तो आप लोग समझ आ गया किस तरीके के आपके पेपर में आने वाले हैं। तो मेरे भाई इस तरीके का चीज़ें और बना के जाओ। अगर आपको वहाँ पर कुछ समझना है तो मेरे भाई क्या करना, क्वेश्चन से रिलेटेड जो भी चीज़ें आपको टर्म्स याद हो, टॉपिक याद हो, वो आप पूरा पूरा लिखना शुरू कर देना। समझे नहीं समझे? इसमें से क्वेश्चन आप संगठित क्षेत्र और असंगठित क्षेत्र के बीच में अंतर करके जाना और मनरेगा 2005 के लागू करने के उद्देश्यों को स्पष्ट करें। ये क्वेश्चंस अभी आए हुए हैं मनरेगा वाला, मैं आपको दिखाता हूं भाई मनरेगा वाला क्वेश्चंस कहां पे देखा मैंने। अरे मेरे भाई मनरेगा वाला क्वेश्चंस कहां है, एक मिनट प्लीज वेट कर लो भाई थोड़ा सा। एक मनरेगा वाला क्वेश्चंस मैंने देखा हुआ है यहाँ पे, मनरेगा वाला क्वेश्चंस कहाँ गया, ये मनरेगा वाला क्वेश्चंस, एक सेकेंड रुक जाओ भाई। मनरेगा वाला क्वेश्चंस मैंने अभी देखा है, रिसेंटली देखा मनरेगा वाला, जिससे कि वो क्वेश्चंस में कहीं ना कहीं आए हुए क्वेश्चन है, ठीक है भाई। मनरेगा ये देखो भाई यहाँ पे क्या रहा है, यहाँ पे कि मनरेगा मतलब कि गारंटी योजना, महात्मा गांधी दिख रहा है आपको, महात्मा गांधी राष्ट्रीय गारंटी योजना 2005, और आपके सामने देखो क्वेश्चंस मैच कर गया, ये भी क्वेश्चन आपके आए हुए हैं। तो मैंने वही क्वेश्चंस पिक किए हैं जो आपके एग्जाम्स ओरिएंटेड है, समझे नहीं समझे? तो भैया ये करके चलो, यहाँ पे बिल्कुल लापरवाही मत करना। अगर ये सारे क्वेश्चंस कर लिए हो ना मेरे भाई, तो आप एक बार लिख के देखो, क्योंकि ये आपके सामने है सारा चीज, समझे नहीं समझे? उसके बाद में भाई मैं कभी भी कोशिश करना ना छोड़े, क्योंकि गुच्छे की आखिरी चाबी भी ताला को खोल सकती है। मतलब आपको समझ आ रहा है कि गुच्छे जो होते हैं ना, चाबी गुच्छे होते हैं, वो कभी भी आपका जो एक लास्ट ताला होता है उसे भी खोल सकता है। ये आप सभी को ऑल the best मेरे भाई। लेकिन मैं आपको एक पॉइंट यहाँ से एक पॉइंट और क्लियर करता हूँ कि आपको करना क्या एग्जाम्स के लिए। अगर आपने SST में इतनी सारी चीज़ें कर ली, एक मैंने आपको ओवरव्यू दे दिया, बट आप टेंशन मत लो, फाइनल की याद रखो, फाइनल में भाई डंका बजा देंगे। जैसे लास्ट ईयर 2023-24 सेशन में आप लोगों को 23 मतलब कि 23-24 सेशन में बच्चों ने दिखाया था, मतलब 22-23 वाले में। तो इस बार आपकी बारी है। अगर आप भी चाहते हो कि भाई 90 प्लस, आप लोग कमेंट करके बताना यस I want 90 plus. अगर मैं चाहता हूं कि देखते हैं कि यहाँ से एक फिल्टर होता है, बच्चा कितने ऐसे हैं जिसके मन में चाहत है, चाहत होती है वो बंदा जरूर पा लेता है। तो बस आप लोग टेंशन मतलब हिम्मत रखो, हौसला रखो, आप कर सकते हो। और आपके लिए मैं ये चीज़ें देना चाहता था। आप इससे रिलेटेड क्वेश्चन आएगा, थोड़ा अपना दिमाग लगाना, अपना बना के लिखना, आपका पेपर बहुत अच्छा जाएगा। All the best, thank you and जय हिंद।